नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर से मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं एक महत्वपूर्ण विषय के ऊपर आप सबसे बात करना चाहता हूं। आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की जितनी भी सरकार की योजनाएं हैं वो आप तक समय पर पहुंच सकें। आज जिस योजना के ऊपर मैं बात करना चाहता हूं उस योजना का नाम है पीएम कुसुम। जो भी किसान अपने खेत पर सौर ऊर्जा संयंत्र की स्थापना करना चाहते हैं तो उसके ऊपर सरकार आपको किस प्रकार से सब्सिडी देगी और किस प्रकार से आपको आवेदन करना है और कौन-कौन किसान इसके पात्र हैं, इसकी मैं पूरी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप दूंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो लगभग आपके चीज़ें पूरी क्लियर हो जाएगी और पूरा आपके समझ में आ जाएगा। जो किसान अपने खेत पर सिंचाई के लिए सौर ऊर्जा संयंत्र की स्थापना करना चाहते हैं उनके लिए सरकार ने एक महत्वपूर्ण योजना चलाई है। उस योजना का नाम है पीएम कुसुम। इसका पूरा नाम है प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महा अभियान। कंपोनेंट बी के अंदर हम किसानों के खेत के ऊपर उद्यान विभाग के द्वारा सौर ऊर्जा पंप संयंत्र की स्थापना करते हैं। इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन की प्रक्रिया क्या है वो मैं सबसे पहले बताता हूँ और कौन किसान इसका पात्र है। जिस किसान के पास अपनी खुद की ज़मीन है, भूमि स्वामित्व है, वो इसके लिए पात्र है। और अलग-अलग तरह का सौर ऊर्जा का सेट लगता है, तो अलग-अलग के लिए आ, किसी को कम ज़मीन चाहिए तो किसी के लिए ज़्यादा ज़मीन चाहिए होती है। तो कम से कम किसान के पास 0.4 हेक्टेयर ज़मीन है तो वो सौर ऊर्जा संयंत्र अपने खेत पर लगवा सकता है। तो आपको सबसे पहले आवेदन करते समय क्या-क्या चाहिए, एक तो आपके खेत की जमाबंदी या खाता नकल चाहिए, वो पटवारी के द्वारा प्रमाणित होनी चाहिए और उसके अंदर सिंचाई स्रोत दर्ज होना चाहिए। सिंचाई स्रोत का अलग से पटवारी प्रमाण पत्र बना के देता है कि किसान के खेत पर कुएं से सिंचाई हो रही है या नलकूप से हो रही है, कुछ न कुछ आपके पास होना अनिवार्य है। बस ये दो डॉक्यूमेंट और जन आधार कार्ड आपको लेके जाना है या आधार कार्ड लेके जाना है और इसके माध्यम से आपको पत्रावली को ऑनलाइन करना है किसी भी ई मित्र के माध्यम से। अब एक बार जब ऑनलाइन हो जाता है तो वो पत्रावली उद्यान विभाग के पास चली जाती है और जैसे ही आपका नंबर आता है वरीयता में, इसमें क्या बहुत सारे फार्म भरते हैं तो कई बार नंबर आने में साल भर भी लग जाता है। तो जैसे ही आपका नंबर आएगा उद्यान विभाग से आपके पास फ़ोन आएगा और फिर आपको लगानी है, कौन सी लगानी है, क्या है, वो पूरा डेटा आपको बाद में करना है। सौर ऊर्जा पंप संयंत्र जो लगते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ और इस पर कितनी सब्सिडी दी है, कुल लागत कितनी होती है, ये पूरा का पूरा डेटा आप स्क्रीन पर देखते रहना, मैं आपको एक एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले एक चीज़ क्लियर कर लें कि सौर ऊर्जा सोलर पंप लगते हैं, ये दो तरह के होते हैं, इनमें दो तरह की ऊर्जा का इस्तेमाल होता है, तो आप जो किसान चाहें वो लगा सकते हैं। एक तो एसी पावर वाले लगते हैं और एक डीसी वाले लगते हैं, डायरेक्ट करंट वाले। तो एसी और डीसी में फ़र्क क्या है ये मैं पहले बता दूं, फिर आपको ये इसकी मैं पूरी आगे इसमें कितनी सब्सिडी है, कितने किसान के रुपए लगेंगे वो बताऊंगा।
एसी का मतलब सीधा आप ये समझें कि अगर आप एसी वाला सौर ऊर्जा का सेट लगाना चाहते हैं तो एसी वाला आपके सौर ऊर्जा से तो चलेगी चलेगी मोटर, लेकिन बिजली से भी चल जाएगी, है ना। लाइट कनेक्शन है या बिजली से भी वो मोटर चल जाती है, सौर ऊर्जा से भी चलती है। डीसी में क्या होता है, डीसी में जो सौर ऊर्जा पंप संयंत्र के साथ में आपकी जो मोटर लगती है वो मोटर केवल सौर ऊर्जा से ही चलती है, वो और किसी लाइट से नहीं चलती है। तो डीसी और एसी दोनों तरह के सौर ऊर्जा पंप संयंत्र उपलब्ध हैं। एक सौर ऊर्जा का जो सेट आता है उसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं, किसान को अलग से कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं होती। जो किसान एक बार पैसा दे रहा है उसमें पूरा का पूरा सेट आ जाता है। उस सेट में क्या क्या आता है मैं आपको वीडियो के आगे बताऊंगा। उससे पहले अपन ये जान लेते हैं कि कितने एचपी के पावर पर कितनी ज़मीन होनी चाहिए और कितनी कुल लागत है और उसके ऊपर सब्सिडी कितनी मिलती है अपने को। तो तीन एचपी का जो सेट लगता है, तीन एचपी में एसी पावर, ज़्यादातर किसान एसी पावर वाला लगाते हैं जिसमें वो मोटर सौर ऊर्जा के साथ साथ बिजली से भी चल जाती है, विद्युत से भी चल जाती है। तो तीन एचपी का जो सेट आता है उसके लिए किसान के पास कम से कम 0.4 हेक्टर का भूमि स्वामित्व होना आवश्यक है और उसकी लागत है एक लाख इक्यासी हज़ार पाँच सौ ग्यारह रुपये और इसमें साठ परसेंट राशि सरकार सब्सिडी के रूप में देती है, लगभग एक लाख आठ हज़ार नौ सौ सात रुपये। किसान को केवल इसमें बहत्तर हज़ार छः सौ चार रुपये ही देना है। यहाँ पे जो ये चालीस परसेंट राशि है वो ही किसान को देनी है, बाकी साठ परसेंट आपको सरकार देती है। ठीक है, तो जो तीन एचपी में जो डीसी पावर लगता है उसके रुपए हैं एक लाख छियासी हज़ार छः सौ बत्तीस रुपये और सब्सिडी है इसके ऊपर एक लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ उन्यासी रुपये, चौहत्तर हज़ार छः सौ तिरपन रुपये किसान को कृषक हिस्सा के रूप में जमा कराने होते हैं। पाँच एचपी का जो एसी का सेट लगता है उसके लिए जीरो पॉइंट पचहत्तर हेक्टेयर ज़मीन का भूमि स्वामित्व तो किसान के पास होना चाहिए। और इसमें आप ये राशि आप देख रहे हैं, मैं सीधा सीधा किसान हिस्सा राशि बताऊंगा अब आगे आपको, है ना। ये जो पूरी राशि है लागत का, इसका साठ परसेंट तो सरकार देती है, किसान को केवल कितना देना है वही मैं आपको बताऊंगा। तो पाँच एचपी के एसी वाले सोलर पंप के लिए किसान को कृषक हिस्सा राशि देनी होती है एक लाख तीन हज़ार तीन सौ तीस रुपये। पाँच एचपी वाले डीसी वाले सोलर के लिए किसान की कृषक हिस्सा राशि है एक लाख तीन हज़ार पाँच सौ अट्ठावन रुपये। ये किसान को डीडी के रूप में उद्यान विभाग में जमा कराना पड़ता है। कब कराना है वो भी मैं आगे बताता हूँ। साढ़े सात एचपी में एसी में किसान की कृषक हिस्सा राशि है एक लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये।
साढ़े सात एच पी डी सी में किसान के जो कृषक हिस्सा राशि है एक लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ बारह रुपये। ये तीनों तो क्या है कि सब्सिडी के अंदर आते हैं, है ना। दस एचपी का अगर आप सेट लगाना चाहते हैं तो उसमें आपको सब्सिडी साढ़े सात एच पी वाली ही मिलती है, इसलिए कृषक हिस्सा राशि इसमें थोड़ी ज़्यादा रहती है। तो दस एचपी का भी सेट लगा सकते हैं एसी में दो लाख चालीस हज़ार एक सौ अठारह रुपये किसान की जेब से लगेंगे और दस एचपी में ही डीसी वाली ऊर्जा में दो लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ सत्तासी रुपये कृषक हिस्सा राशि के रूप में लगते हैं। ये कृषक हिस्सा राशि मैंने बताई आपको। इधर आप कुल लागत देख लेना जैसा स्क्रीन पे दिख रहा है। उदाहरण के लिए मैं समझाऊँ आपको कि साढ़े सात एच पी में अगर आप एसी लगा रहे हो तो इसकी राउंड फिगर में तीन लाख उनसत्तर हज़ार आठ सौ पचास रुपये कुल रुपये लगते हैं। उसमें से दो लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ दस रुपये तो सरकार देती है साठ परसेंट सब्सिडी, और किसान को केवल एक लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये ही देने होते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सरकार इतना पैसा आप किसान भाइयों के लिए दे रही है, तो किसान इसका लाभ लें। आपका जैसे ही ऑनलाइन करने के बाद में उद्यान विभाग से आपके पास फ़ोन आता है, आप पहले क्लियर कर लें कि कौन सी आप कंपनी से लगाना चाहते हैं। तो आपके हर एक ज़िले में या पूरे राज्य स्तर पर कुछ कंपनियां रजिस्टर्ड हैं। मैं जैसे मोटे मोटे नाम बताऊं, जैसे टाटा है, शक्ति है, है ना, ये एक दो कंपनियां और है इसमें, जैसे सोलेक्स है, रोटामेग है। तो इस तरह की जो मेन मेन कंपनियां हैं, इसके अलावा भी कोई कंपनी हो सकती है जो आपके समझ में बैठ रहा है उस कंपनी के द्वारा आप बात करिए, कंपनी का जो डीलर है, और उसका आप लोगों को सेट लगाना है। जो समझ में आएगा हाँ इसकी सर्विस अच्छी है, जैसे टाटा है, शक्ति है, ये बड़े ब्रांड है, तो अच्छी जिसकी सर्विस है जो लंबे समय तक रहता है तो वो आप लोगों को लगे। तो सौर ऊर्जा का जो एक सेट आता है उस सेट में क्या-क्या चीज़ें सम्मिलित है वो मैं आपको बताता हूँ। उसमें सब आपको कंपनी ला करके देगी, आपको उसमें अलग से कुछ भी पैसे दे के ख़रीदने की आवश्यकता नहीं है। जो आपने चालीस परसेंट किसान हिस्सा राशि जमा कराई है उसमें देखो क्या-क्या चीज़ें आती हैं मैं आपको बताता हूँ। जो आपकी प्लेटें लगेगी जिनको पैनल या मॉड्यूल बोलते हैं वो इसमें शामिल है। उसके ऊपर जो चालू बंद करने का सारा सिस्टम का जो कंट्रोलर लगता है वो शामिल है। जो पाइप आते हैं वो स्ट्रक्चर पूरी की पूरी उसमें शामिल है। जो आपकी मोटर लगेगी, आपके कुएं के अंदर या नलकूप में जो मोटर लगेगी वो, उसके साथ जो पाइप लगेगा, केबल लगेगी या फिर जो उसके अंदर रस्सा आएगा वो सब इसके अंदर शामिल है। जो वहाँ पे अर्थिंग का जो लगता है कनेक्शन वो अर्थिंग भी उसमें शामिल है। और जो बिजली गिरने से बचाने के लिए एक तड़ित लगती है उसमें, तड़ित चालक, तो वो भी इस पूरे सेट के अंदर शामिल है जो कंपनी आपके खेत पे इंस्टॉल करके जाएगी। ठीक है, तो आपको जो कृषक हिस्सा राशि जमा करानी होती है, जैसे ही आपका प्रायोरिटी में या वरीयता में नंबर आता है और आपकी प्रशासनिक स्वीकृति निकलती है, उसके बाद में आपको सचिव हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट सोसाइटी जो भी आपके ज़िला में है उस ज़िले के नाम से डीडी बनती है। तो वो डीडी के रूप में आपको पैसा उद्यान विभाग में जमा कराना है। कोई भी आपसे आकर के पैसे मांगता है तो उसको कैश के रूप में पैसे जनरली नहीं देने हैं, वो केवल उद्यान विभाग में ही आपको पैसा देना है। इसमें कई बार फ्रॉड होने के चांसेस रहते हैं। हर कोई बोलता है कि मैं सौर ऊर्जा लगा दूंगा, जो कि सही तरीका नहीं है।
ठीक है, तो ये पूरा सेट आपके लगेगा। इस सेट के साथ में क्या है कि सौर ऊर्जा में एक नियम बना रखा है कि सौर ऊर्जा संयंत्र का लाभ उसी किसान को मिलेगा जो सूक्ष्म सिंचाई पद्धति का लाभ ले रहा है, यानी कि उसके खेत पे या तो फव्वारा सिंचाई पद्धति होनी चाहिए पहले से, या ड्रिप जिसे बूंद बूंद सिंचाई पद्धति कहते हैं वो लगना अनिवार्य है, तो ही ये सब्सिडी आपको मिलेगी। जैसे आपने डीडी जमा कराई, आपके नाम का वर्क ऑर्डर निकल जाएगा और वर्क ऑर्डर निकलने के बाद में आपके इंस्टॉल हो जाएगा खेत पे। फिर उद्यान विभाग के कर्मचारी, उद्यान विभाग के अधिकारी लोग आपके खेत पे उसका भौतिक सत्यापन यानी फिजिकल वेरिफिकेशन करने आएंगे, उसके फ़ोटो वगैरह लेंगे आपके साथ में। आपके उस समय कोई समस्या है कि भाई ये प्रॉब्लम है तो आप उस टाइम उनको बता देना, बाकी जनरली कोई समस्या नहीं होती है। तो उसके बाद में जो है ये सब्सिडी कंपनी को बाद में ट्रांसफ़र की जाती है। ठीक है, तो ये पूरी प्रक्रिया है। ऑनलाइन करने का मैंने आपको बताया, किसी भी ई मित्र पर आपको जमाबंदी, खाता नकल और सिंचाई स्रोत प्रमाण पत्र लेकर जाना है और राज किसान पोर्टल के ऊपर उसका आवेदन आप लोगों को कर देना है। इसमें इम्पोर्टेंट शर्त मैंने बताई थी। इम्पोर्टेंट शर्त इसमें यह थी कि जिस किसी के नाम पे आप आवेदन कर रहे हैं उस किसान के नाम पे, वो महिला या पुरुष कोई भी हो सकता है, उसके नाम पे पहले से बिजली कनेक्शन नहीं होना चाहिए। और आपने अगर बिजली विभाग के अंदर पत्रावली लगा रखी है कनेक्शन के लिए तो आप उसको सरेंडर कर सकते हैं अभी, चाहे आपको कितने ही साल उसमें हो गए हो। ठीक है, तो ये इसके ऊपर इम्पोर्टेंट जानकारी थी। और सौर ऊर्जा बहुत इम्पोर्टेंट स्कीम है, बहुत ज़्यादा टारगेट भी इसके अंदर आते रहते हैं हर ज़िले को, तो सभी किसानों को इसका लाभ लेना चाहिए। इसके अलावा कोई भी आपकी समस्या है तो ये जो स्क्रीन पे आप नंबर देख पा रहे हैं, आप मुझे एक व्हाट्सअप मैसेज कर देना या कोई टेक्स्ट मैसेज करना, फ़ोन करना कम, मतलब फ़ोन मत करना, व्हाट्सअप मैसेज कर देना, ताकि कोई समस्या ऐसी आती है तो मैं उसका व्यक्तिगत रूप से उसका समाधान करने की कोशिश करूँगा। तो ये सौर ऊर्जा की स्कीम है। सौर ऊर्जा की योजना के बहुत सारे फ़ायदे हैं और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बिजली जल्दी आती है, कई बार रात को बिजली एक आती है तो वो किस, किसानों को खेती करने में बहुत सारी समस्याएं आती हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये पूरी लगभग चीज़ें आपके क्लियर हो गई होगी और कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप पूछ सकते हो। बाकी thank you so much video देखने के लिए, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, thank you.